नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले इस वीडियो में तीन और स्टॉक्स के बारे में जहां पे अच्छी खासी तेज़ी बनते हुए देखने को मिली है। Rupa & Company एक pudumjee paper है। पेपर स्टॉक को पहले ही मैंने एक वीडियो में और कवर किया है, आप देख सकते हैं कल की डेट में और आज लगातार दो दिनों से जेके पेपर भी अच्छा चल रहा है। पेपर स्टॉक सारे अच्छा करते हुए देखने को मिल रहे हैं। और तीसरा स्टॉक है sunflag iron. आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। इस चैनल में सात हज़ार सब्सक्राइबर आपकी दया से, आपके सहयोग से पूरे हो गए हैं। आप सभी का इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो सात हज़ार सब्सक्राइबर के लिए धन्यवाद। Profit tips subscribe profitips360 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें। मेरा पूरा विश्वास आपको दिलाता हूं कि जो जो इंपॉर्टेंट जानकारी होंगी शेयर बाज़ार के बारे में ईमानदारी से आपको जो है उपस्थित करता रहूँगा आपके सामने। देखिए, बात करते हैं rupa & Company की, शानदार कंपनी है। क्यू फोर के नंबर मैंने वीडियो कवर किया था दो महीने पहले, इतने दमदार नंबर थे। उसके बाद स्टॉक में आग लगी थी, वो चार्ट में भी आपको दिखाऊंगा। फिर से स्टॉक जो है एक फोकस बनाते हुए वापस स्टार्ट हो चुका है। तीन परसेंट से ढाई परसेंट तक के गेन इंट्राडे में स्टॉक ने बनाए हैं। क्यू वन के नंबर यहाँ अच्छे उम्मीद की जा रही है, अच्छे आते हैं तो स्टॉक साढ़े पाँच सौ से पौने छः सौ की रेंज में और भागते हुए देखने को मिलेगा। इसकी बात करते हैं हम डेली चार्ट की। तो देखिए, बात करें rupa & Company की, तो क्यू फोर के नंबर के बाद स्टॉक जो है तीन सौ की रेंज से सीधा पाँच सौ की रेंज में एंटर हो चुका है और फिलहाल स्टॉक आपको साइडवेज चलते हुए देखने को मिल रहा है। स्टॉक ने तीन बार प्रयास किया इस रेंज को ब्रेक करने का, लेकिन तीसरा ट्राई अभी भी चल रहा है, जो कि आप देख सकते हैं स्टॉक ने ऊपरी स्तरों से फिर हर्डल फेस की है पाँच सौ पच्चीस के लेवल के। तो सबसे पहला टारगेट इसका रहेगा पाँच सौ बीस रुपये के आसपास का, जो कि फोर नाइन्टी एट का फिलहाल चल रहा है, यानी यहाँ से करीब बाईस रुपये ऊपर स्टॉक के पास एक हर्डल है, ये आप यहाँ देख रहे हैं। इसको ब्रेक करेगा तो अच्छी खासी तेज़ी और दिखाएगा। अब सीधे बात करते हैं मंथली चार्ट की। देखिए, मंथली चार्ट पे एक हर्डल और है जो कि इसकी काफ़ी पुरानी है, दो हज़ार सत्रह के लेवल की है, वहीं स्टॉक आपको खड़े हुए देखने को मिल रहा है। ये लेवल अगर स्टॉक निकाल लेता है करीब पाँच सौ बीस से पच्चीस की रेंज का, तो फिर मंथली चार्ट सीधा छः सौ तक जाएगा। इसका छः सौ पे इसका हर्डल है और मुझे पूरी उम्मीद लगती है क्यू वन के नंबर अच्छे आएंगे और अगर अच्छे वाकई आ जाते हैं तो फिर देखिए छः सौ के लेवल को भी ब्रेक कर देगा और मल्टी ईयर ब्रेकआउट देगा अपने दो हज़ार सत्रह से लेके इक्कीस, यानी पिछले चार सालों का। होल्ड करिए, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया कंपनी है। देखिए, बात करते हैं pudumjee paper की। तो pudumjee paper एक छोटा स्टॉक है, पचास रुपये कैटेगरी का स्टॉक है। जितने बाकी पेपर जो मैंने आपको बताया वो, वो थोड़े फिर भी महंगे हैं, काफ़ी नामी पेपर भी है, लेकिन ये जो कंपनी है ना, ये उभरती हुई एक कंपनी है। और जहाँ तक मुझे याद आ रहा है पल्प का भी ये लोग काम करते हैं, यानी पेपर बनाने, बनाने के लिए जो लुगदी प्रयोग में ली जाती है, जो पल्प होता है, वो ये लोग डिलीवर करते हैं बाकी कंपनीज़ को। तो ये आज के दिन सवा सात से साढ़े सात परसेंट के गेन स्टॉक दिखाए हैं। दिन भर मॉर्निंग से लेकर दिन भर इसमें बाइंग आते हुए देखने को मिली है। बात कर लेते हैं इसके डेली चार्ट की, कहाँ सपोर्ट और कहाँ रेजिस्टेंस का नेक्स्ट बनेगा। तो देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं मंथली चार्ट की। तो मंथली चार्ट में स्टॉक अपने इतिहास में कभी जितना प्राइस पे नहीं गया, पैंतीस पे हाईएस्ट गया रहा है। उसके बाद भी स्टॉक जो है इसको ब्रेक करके जो है अच्छा खासा ऊपरी स्तरों पे ट्रेंड कर रहा है, ऐतिहासिक स्तरों पे ट्रेंड कर रहा है। देखिए, इकतीस तारीख को इसके लिए खबर है, आज उनतीस से इकतीस तारीख को कंपनी क्यू वन, वन के नंबर डिक्लेयर करेगी।
मैं ज़रूर वीडियो बना के आपको कवर करने का, वीडियो इंटीमेट करने का, नंबर इंटीमेट करने का पूरा प्रयास करूँगा, आप लोग विजिट कर लेना। तो देखिए नंबर अगर अच्छे आ जाते हैं तो ये 50 प्लस के टारगेट पक्का दे देगा, उसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। लेकिन बात करते हैं फ़िलहाल की, जो कि स्टॉक का कल का फ्राइडे का सेशन में किस तरह का रह सकता है। तो देखिए स्टॉक ने आज एक हर्डल को फेस किया, जो कि स्टॉक ने चौदह तारीख जुलाई 2021 को भी फेस किया था, वो है करीब साढ़े सैंतालीस रुपये का। तो ये टारगेट के लिए मिनिमम नज़र रखिए, जो कि साढ़े पैंतालीस का चल रहा है। दो रुपये और ऊपर स्टॉक के पास एक हर्डल है, ये लेवल निकलेगा तो फिर पचास जल्दी ही दिखा देगा। और साथ ही नंबर अगर अच्छे आ जाते हैं, जैसा कि मैं बात कर रहा हूँ, तो पचास के ऊपर के अच्छे खासे टारगेट ये स्टॉक और अभी देगा। काफ़ी सस्ता स्टॉक है, तो इस पर नज़र आप रखिए। देखिए बात करते हैं sunflag iron की, लोहा बनाने वाली ये कंपनी है, मेटल का स्टॉक है। आज के दिन करीब करीब 92 रुपये के आसपास रिकमेंड हुआ है, साढ़े चार से पाँच परसेंट के गेन इंट्राडे में दिए। मिनिमम टारगेट इसका सौ रुपये का है। सौ रुपये पर किस तरह की हर्डल है और उसके ऊपर नेक्स्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या लेवल है, इसके लिए बात कर लेते हैं अभी डेली चार्ट की। तो देखिए बात करूँ सन फ्लैग की, तो देखिए स्टॉक ने आज जो एक हाई लगाया है, मैं आपको बताऊँ, ये ऊपरी स्तर पर जो टेल आप देख रहे हैं 96 97 के आसपास स्टॉक ने एक रेजिस्टेंस फेस करके ऊपरी स्तर पर थोड़ा सा दबाव आते हुए देखने को मिला है। और अदरवाइज़ देखेंगे तो स्टॉक ने अपने इन इंपॉर्टेंट लेवल को आज की डेट में निकाल दिया। इसके ऊपर निकलने का ये जो लेवल का ब्रेकआउट है वो स्टॉक हालांकि नहीं दे पाया है, लेकिन उम्मीद है एक दो दिनों में देगा। तीस तारीख को यानी कल की डेट में कंपनी के क्यू वन के नंबर्स आएंगे। आज जो रैली बनी है मार्केट ये अनुमान लगा रहा है प्री रिजल्ट रैली है, अच्छे नतीजों की वजह से रैली बनते हुए शायद देखने को मिल रही है। नंबर कैसे हैं वो तो कल ही पता पड़ेगा, लेकिन देखते हैं। और वीकली चार्ट पे आपको लगातार ट्रेंड पॉजिटिव देखने को मिल रहा है, कहीं कोई समस्या नहीं है। सौ रुपये पे स्टॉक का एक मेजर हर्डल है, जो कि इसका 2018 का एक हाई है। इसके बाद स्टॉक लगातार अच्छा खासा गिरा है। ये लेवल का कंप्लीशन होगा सौ रुपये के ऊपर। अगर ये लेवल ब्रेक करके स्टॉक ऊपर सस्टेन करके ट्रेड कर पाता है, साथ ही क्यू वन के नंबर अच्छे आ जाते हैं कंपनी के कल की डेट में, तो फिर स्टॉक भयंकर तेज़ी बनाएगा। करीब करीब 110 टक के टारगेट मान के सक मान के चल सकते हैं अगर सौ के लेवल को अच्छी खासी तरह से ब्रेक करके सस्टेन करता है वॉल्यूम के साथ। नंबर कैसे रहेंगे वो मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा, प्रयास पूरा करूंगा कि इस पर रिजल्ट पे भी वीडियो मैं बना दूं। चलिए जिन लोगों ने ले रखा है होल्ड करिए, कोई दिक्कत नहीं है। और जो लोग नया लेना चाहते हैं तो अब एक बार रुक जाइए, क्योंकि क्यू वन के नंबर देखने के बाद ही विचार कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक पिछले एक महीने में काफ़ी दमदार रिटर्न, एक महीने के चार्ट पे दमदार पिछले महीनों में चल चुका है। चलिए बात कर ली इस वीडियो में तीन स्टॉक्स के बारे में। वीडियो चला तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।